बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये Lesson 4 है और Lesson 4 पढ़ चुके हैं। अब क्या है यहाँ पॉइंट्स टू रिमेंबर, यानी जो Lesson 4 में पढ़े हैं आपको क्या याद रखना है वो ये है। तो हम स्टार्ट करें नंबर 1। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, अंता। अंता मीन्स यू, लेकिन अंता की जमा क्या है, प्लूरल ऑफ अंता यहाँ बता रहे हैं अंतुम, मैस्कुलिन सिंगुलर क्या है, अंता है। और जमा क्या है, प्लूरल क्या है, अंतुम। और अंतुम क्या है, मैस्कुलिन है। जमा मुज़क्कर के लिए अंतुम और वाहिद मुज़क्कर के लिए अंता। यहाँ मिसाल दिया है मन अंतुम, हु आर यू, आप सब कौन हो। लेकिन यहाँ पे एक बात याद रखें कि इंग्लिश में यू वाहिद और जमा दोनों के लिए आता है, यानी सिंगुलर और प्लूरल दोनों के लिए यू का इस्तेमाल होता है। लेकिन अरबी में फ़र्क है, अंता वाहिद के लिए, अंतुम जमा के लिए। द प्लूरल ऑफ का, योर इज कुम। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं का, का वाहिद है और का की जमा है कुम। का मीन्स तेरा, तेरी, तुझको, कुम तुम सबका, तुम सबकी। ये आईना बैतुकुम, तुम सबका घर कहाँ है। या इख्वानो, ए भाइयों। इंग्लिश में brothers where is your house. Number 2 देखें, यहाँ बता रहे अना। अना मीन्स आई, और अना की जमा क्या है, नहनो। अना वाहिद के लिए, नहनो जमा के लिए। और इसमें आगे क्या बता रहे हैं मैस्कुलिन एंड फेमिनिन। अना मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह नहनो भी मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए यूज करते हैं। वी आर मुस्लिम्स मैस्कुलिन, देखें नहनो मुस्लिमूना, हम सब मुसलमान हैं। किसके लिए, ये मुज़क्कर के लिए। और वी आर मुस्लिम्स इंग्लिश में सेम है, लेकिन यहाँ देखें मुस्लिमातुन ये मुअन्नस है और मुस्लिमूना मुज़क्कर है। और नहनो के ताल्लुक से देखें नहनो दोनों में है, मुस्लिमात जो मुअन्नस है, मुस्लिमून जो मुज़क्कर है, दोनों के लिए नहनो इस्तेमाल हुआ है। तो क्या पता चला कि अना और नहनो दोनों दोनों के लिए यूज होते हैं, यानी मुज़क्कर मुअन्नस। तो यहाँ पे एग्जाम्पल है। यहाँ पे बता रहे हैं कि हम सीख सीख चुके हैं कि बैती, बैती मीन्स माई हाउस, मेरा घर, लेकिन हमें कहना है हमारा घर, तो कैसे कहेंगे, our house. Our house is बैतुना, हमारा घर। तो ना बढ़ाना है या की जगह पे बैती मेरा घर, बैतुना हमारा घर। यहाँ देखे अल्लाह रब्बुना, अल्लाह हमारा रब है, और हमें कहना अल्लाह मेरा रब है, तो कैसे कहेंगे अल्लाह रब्बी।
Allah is our Lord. Al Islamu दीनुना, Islam is our faith. मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीयुना, इसका तर्जमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीयुना हमारे नबी है। इंग्लिश में मोहम्मद जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसको इंग्लिश में देखे peace and blessing of Allah be upon him is our prophet, ये इंग्लिश में मीनिंग हो गया। ज़हबता, ज़हबता मीन्स यू वेंट, आप गए, मैस्कुलिन सिंगुलर के लिए यानी वाहिद मुज़क्कर के लिए। ज़हबता आप गए, सिर्फ आप। ज़हबतु means you went, masculine plural के लिए यानी आप सब गए। इंग्लिश में देखें यू वेंट, यू वेंट, लेकिन अरबी में फर्क है तो उसके लफ्ज भी अलग अलग है। इंग्लिश में आप समझ नहीं पाएंगे जल्दी से कि वाहिद के लिए इस्तेमाल कर रहा है कि जमा के लिए, लेकिन अरबी में आप फौरन समझ जाएंगे ज़हबता वाहिद के लिए, ज़हबतुम जमा के लिए। यहाँ पे देखें example, where did you go my sons, Aina ज़हबतुम या अबनाई, ऐ मेरे बेटो आप सब कहाँ गए थे। नंबर फोर में देखिए ज़हबतो मीन्स I went यानी मैं गया। यहाँ पे देखिए पेश है, यहाँ पे ज़हबता ता और यहाँ पे तो, मीनिंग में फर्क। अगर ज़बर है तो यू वेंट और पेश है तो I went. और ज़हबना, नून अलिफ ज़बर ना, तो क्या हो जाएगा वी वेंट, हम सब गए। लेकिन हमें कहना वे सब गए, जैसे इंग्लिश में है दे वेंट, वे सब गए, तो ज़हबना, नून ज़बर ना, अलिफ नहीं बढ़ाना, यहाँ जो बढ़ाए हुए हैं, तो ज़हबना मीन्स हो गया वी वेंट और ज़हबना दे वेंट। तो खींच कर बोलेंगे ज़हबना तो क्या हो गया वी वेंट और ज़हबना दे वेंट। बस ये याद रखना जो यहाँ बताया गया।